अगर हम अपने फ्रेंड के सामने free fire खेल रहे हैं और उससे बेटिंग लगाकर कि हम कहते हैं कि अब मैं यहाँ पर हेडशॉट मारूंगा और हमारा हेडशॉट यहाँ पर मिस हो जाता है और वो जब हमें नॉब कहता है तो आंखों से पानी आ जाते हैं। इसीलिए आप अपने नॉर्मल FIRE BUTTON को पावरफुल बटन बनाओ by applying only this three settings. आप अपने FIRE BUTTON को पावरफुल बना लोगे तो आपको पता ही है कि FIRE BUTTON का हेडशॉट्स मारते वक्त क्या रोल प्ले करता है। इसलिए आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं ऐसे तीन सेटिंग्स जो आपको आपके FIRE BUTTON में इंप्रूव करनी है और थर्ड वाली सेटिंग्स आपको FIRE BUTTON को हल्क जैसा पावरफुल बना देगा, जिससे आपका हेडशॉट्स तो लगेंगे ही लगेंगे, लेकिन आपकी गेम पे भी बहुत ही ज्यादा यानी बहुत ही हाई लेवल पर इंप्रूव होगी। नॉट ओनली दिस बट इस वीडियो में मैं आपको आपके FIRE BUTTON का सही साइज क्या होगा और सही पोजीशन क्या होगी वो भी एक्सप्लेन करने वाला हूं, सिर्फ उनके लिए them who want to become pro players. So let's get started. First setting के हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। सो, आपके सामने मैं दो पिक्चर शेयर करता हूँ। दोनों पिक्चर्स में FIRE BUTTON की साइज और पोजीशन चेंज है, तो आप कौन सी पिक्चर यहाँ पर सिलेक्ट करोगे? जिस जिसने भी सेकंड वाले को चूज किया है अभी कमेंट में बताओ। अगर आपने सेकंड वाले को चूज किया है तो your mind is converting to a pro player. एक नॉर्मल FIRE BUTTON को आपको एक्सट्रीम लेवल पावर देने के लिए आपको फर्स्ट परफेक्ट साइज और पोजीशन सेट करनी पड़ेगी, क्योंकि आपको पता ही है कि FIRE BUTTON का क्या रोल है, है जब आप हेडशॉट्स मारते हो। बाय सेइंग दिस मैं आपको FIRE BUTTON का बेस्ट प्लेस बता देता हूं। अगर आप अपने कस्टम बोर्ड को रीसेट कर दोगे तो आपको आपके FIRE BUTTON के लिए बेस्ट प्लेस मिल जाएगा जहां आप आपके FIRE BUTTON को प्लेस कर सकते हो। जी हाँ गाइस, आपके FIRE BUTTON का बेस्ट प्लेस होता है आपका डिफॉल्ट प्लेस, जिससे आप आपके FIRE BUTTON को इजीली कंट्रोल भी कर सकते हो। So second trick is fire button का साइज। गाइस FIRE BUTTON का कोई भी साइज नहीं होता है, फाइन, बट आप FIRE BUTTON को 40% भी रखकर हेडशॉट्स को मार सकते हो एंड 70% भी रखकर हेडशॉट्स को मार सकते हो। So you can choose your fire button size how you are comfortable with. And हमारी सेकेंड सेटिंग्स आती है वो है हाईलाइट your FIRE BUTTON. बहुत क्रिएटर्स अपने FIRE BUTTON को इनविजिबल रख लेते हैं, FIRE BUTTON की ओपासिटी बहुत कम रखते हैं ताकि वो इनविजिबल हो जाए। एंड हेडशॉट मारते टाइम आप अपने FIRE BUTTON पर ज्यादा फोकस नहीं करते, आपका हेडशॉट यहाँ पर मिस हो जाता है। इसीलिए हमेशा आप अपने FIRE BUTTON की ओपासिटी को 100% रखना ना भूलें। और लास्ट एंड फाइनल सेटिंग आती है हमारी थर्ड सेटिंग। लास्ट वाली ट्रिक जो भी यहाँ पर देख रहा है वो जानेगा बेस्ट सेटिंग। इसीलिए कहता हूं वीडियो को एंड तक वॉच जरूर करना।
So let's start last and final setting, वो है आपकी FIRE BUTTON की अदला बदली। जब भी आप लेफ्ट FIRE BUTTON पर क्लिक करते हो, यानी फायर जब भी आप करना चाहते हो, जब आप लेफ्ट FIRE BUTTON पर आपकी उंगली रखते हो तो आपको यहाँ पर FIRE BUTTON के ठीक ऊपर रखकर आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ता है। लेकिन अगर आप यहाँ पर राइट FIRE BUTTON पर के आसपास भी क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपके गन के बुलेट यहाँ पर शूट हो रही है। इसीलिए जब आप हेडशॉट मारने का ट्राई करते हो और आपकी उंगली आपके FIRE BUTTON से थोड़ा आसपास लग जाती है तो आपका यहाँ पर हेडशॉट नहीं लगता है। इसलिए आप यहाँ पर लेफ्ट वाले FIRE BUTTON को राइट वाले FIRE BUTTON से एक्सचेंज कर दोगे तो आप देख सकते हो यहाँ लेफ्ट वाले FIRE BUTTON पर अगर आप यहाँ पर आसपास फिंगर को टच करोगे तो यहाँ पर शूट हो रहा है। इसलिए आपको क्या करना है, आपके लेफ्ट वाले FIRE BUTTON को राइट में रख देना है और राइट वाले FIRE BUTTON को लेफ्ट में रख देना है। So these are the three major settings to improve your fire button. Video थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, क्योंकि इस तरीके के इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके यहाँ पर मिलते रहेंगे, आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। और आप कौन से डिवाइस से गेम प्ले करते हो कमेंट में जरूर बताना। So guys let's meet on the next video, तब तक के लिए take care and bye bye.